नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS और मैं हूं आपके साथ मयंक गौड़। अमेरिका की नाक में सालों से दम करने वाले अफगानिस्तान के आतंकी संगठन तालिबान को भी अब एक आतंकी संगठन परेशान कर रहा है, जिसका नाम है ISKP यानी इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रोविंस। इस संगठन में शामिल होने के लिए भारत के केरल राज्य से एक शख्स सनाउल इस्लाम गया था, जो कई देशों की यात्रा करते हुए अफगानिस्तान के कंधार में पहुंचा, जहां तालिबान की एजेंसियों ने उसे दबोच लिया। तालिबान ने खुलासा किया कि पकड़े गए शख्स के पास से एक भारतीय पासपोर्ट भी बरामद हुआ है। इस पर उसका नाम सनाउल इस्लाम निवासी मलप्पुरम केरल लिखा हुआ है। अफगान तालिबान के दावे के मुताबिक प्रारंभिक पूछताछ के बाद इस व्यक्ति को हिरासत में ले लिया गया है। उसके पास से मोबाइल फोन बरामद हुआ है, जिसकी जांच की जा रही है। हालांकि भारतीय एजेंसियों ने इस संबंध में अभी कोई स्पष्ट रूप से कुछ नहीं कहा है। बताया जा रहा है कि सनाउल इस्लाम ताजिकिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान पहुंचा था। अफगानिस्तान की अंतरिम सरकार के खुफिया महानिदेशक के एक अधिकारी ने कहा, उससे कांधार आने की वजह पूछी गई तो उससे बताने में वो नाकाम रहा। इस मामले में अफगानिस्तानी news agency the Khorasan diary ने एक एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा, अफगानिस्तान के कांधार में एक भारतीय नागरिक सनाउल इस्लाम को पुलिस ने पकड़ लिया है। अफगान अंतरिम सरकार के खुफिया महानिदेशक के एक अधिकारी ने कहा, वो कांधार की अपनी यात्रा के उद्देश्य को बताने में सक्षम नहीं था। वो भारत के केरल का रहने वाला है और ताजिकिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान पहुंचा है, जिसने उसे एक संदिग्ध इस्लामिक स्टेट बना दिया है। सहयोगी उससे आगे की पूछताछ के लिए डीजीआई को सौंप दिया गया है। खुरासान डायरी के मुताबिक 2014 के बाद से अफगानिस्तान में ISKP से जुड़े हुए कम से कम 11 पहचाने गए भारतीय नागरिक या तो मारे गए हैं या फिर पकड़े गए हैं, जिनमें से अधिकांशतः केरल से थे। आपको बता दें कि केरल से कई बार आतंकी संगठनों के नाम जुड़े होने के मामले सामने आ चुके हैं। एनआईए कई बार इन मामलों में खुलासे कर चुकी है कि इनके संबंध कई आतंकी संगठनों से है, जैसे कि Islamic State of Iraq and Syria, अब ISKP का इसमें नाम आया है। इसके अलावा कई पाकिस्तानी आतंकी संगठनों से भी केरल के कई लोगों के पकड़े जाने की खबरें अक्सर सामने आती रहती है, जिनके खुलासे भारत की एनआईए करती रहती है। और अब इस मामले में एक और शख्स सनाउल इस्लाम, जो कि ISKP में शामिल होने के लिए गया था, अपने मकसद को कामयाब करने के लिए अफगानिस्तान गया था, जिसके पास से भारतीय पासपोर्ट भी मिला हुआ है। क्या कुछ कहना चाहेंगे आप इस खबर पर, हमें कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।